नमस्कार दोस्तों, टीवी इंडिया में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरी मिर्ची की। जी हाँ दोस्तों, भोजन में तीखापन लाने के लिए भी हरी मिर्ची का इस्तेमाल होता है। भारतीय रसोइयों में सदियों से हो रहा है क्योंकि यह लाल मिर्च से ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। हालांकि बहुत लोग इसे तीखेपन की वजह से इसे खाना पसंद नहीं करते, लेकिन आपको बता दें कि इसमें ऐसे बहुत से गुण पाए जाते हैं जो डायबिटीज़ से लेकर वज़न को कंट्रोल करने तक में फ़ायदेमंद होते हैं। हरी मिर्च में कई तरह के पोषक तत्व जैसे vitamin A, B six, C, iron, copper, potassium, protein और कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होती है। यही नहीं, इसमें बीटा कैरोटीन और लुटेन, जॉन्थिन्स आदि स्वास्थ्यवर्धक चीज़ें भी मौजूद होती हैं। दोस्तों, जो लोग डायबिटीज़ के शिकार हैं उन्हें हरी मिर्च के पानी का सेवन करना चाहिए। रात को एक गिलास पानी में दो हरी मिर्च बीच में से काट कर भिगो कर रख दें और सुबह ब्रश करने से पहले इस पानी का सेवन करें। इससे ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। वजन घटाने में हरी मिर्च आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है क्योंकि हरी मिर्च में कैलोरी बिल्कुल भी नहीं होती। इसके प्रयोग से आप पोषक तत्वों को तो ग्रहण करते हैं लेकिन शरीर की कैलोरी नहीं मिलती। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है जो रोगों को लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है, यानी कि प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। हरी मिर्च खाने के बाद आपकी बंद नाक खुल जाती है, इसका एक उदाहरण है। कैंसर से लड़ने और शरीर को सुरक्षित रखने के लिए हरी मिर्च फ़ायदेमंद है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर की आंतरिक सफाई के साथ ही फ्री रेडिकल से बचाकर कैंसर के खतरे को कम करती है। इसके सेवन से फेफड़ों के कैंसर का खतरा भी कम होता है। जो लोग स्मोकिंग करते हैं उन्हें हरी मिर्च जरूर खानी चाहिए। हरी मिर्च में बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं जो स्किन के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। अगर आप हरी मिर्च खाते हैं तो आपकी त्वचा में निखार आता है। हरी मिर्च ताज़ी एक चम्मच रस शहद में मिलाकर खाली पेट खाने से दमे के रोगी को राहत मिलती है। हरी मिर्च को मूड बूस्टर का भी काम करती है। यह मस्तिष्क में में खून का संचार बढ़ाती है, जिससे हमारा मूड काफ़ी हद तक खुशनुमा रहता है। यह खाने को भी जल्दी पचा देती है। हरी मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो कि संक्रमण को दूर करते हैं, इसलिए हरी मिर्च को खाने से आपको संक्रमण के होने वाले रोगों से भी छुटकारा मिल जाता है। महिलाओं के शरीर में आयरन की कमी हो जाती है, ऐसे में आयरन बढ़ाने के लिए हरी मिर्च का सेवन करना चाहिए। यह आपके पाचन तंत्र को मजबूत कर पाचन क्रियाओं को दुरुस्त करती है। हरी मिर्च में फाइबर भी अच्छी मात्रा में होते हैं, जिससे भोजन जल्दी पच जाता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ फ़ायदे हरी मिर्च खाने के, शायद आप जानते हों। तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो हमें ज़रूर बताएं और आप यदि हमारे चैनल में नए हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें या सब्सक्राइब करना न भूलें।